नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney failure treatment में, जहां हम हमेशा आपको किडनी से जुड़ी कई जानकारियां देते हैं। हम अपने चैनल के माध्यम से आपको हमेशा किडनी की समस्या और उसके आयुर्वेदिक उपचार के बारे में बताते हैं। ऐसे ही हम आज एक खास विषय पर आपसे चर्चा करेंगे। आज हम किडनी के लिए कुछ acupressure points के बारे में बात करेंगे और साथ ही यह भी जानेंगे कि कैसे आपकी किडनी को प्रभावित करते हैं। आज हम किडनी के लिए कुछ acupressure points के बारे में बताएंगे और साथ ही यह जानेंगे कि यह कैसे आपकी किडनी को प्रभावित करते हैं। हमारा आज का विषय हमेशा की तरह खास है, तो आप इसको बिना स्किप किए पूरा देखें। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वह जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमसे यूं ही जुड़े रहें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे आप हमारे चैनल में दी जाने वाली सभी जानकारी आसानी से पा सकते हैं। बढ़ते हैं अपने आज के विषय की तरफ और जानते हैं किडनी के लिए कुछ acupressure points के बारे में। मानव शरीर में किडनी एक अहम भाग रखती है। किडनी का काम मानव शरीर के सभी अंगों को सुचारू रूप से चलाने का होता है। आपके सभी अंग अपना काम सही तरह से करें, इसलिए यह जरूरी है कि आपकी किडनी स्वस्थ रहे। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आप अपने जीवन में कुछ बदलाव करते हैं और इसी बदलाव में आप अगर acupressure therapy को भी शामिल कर लें तो इससे आपकी किडनी स्वस्थ रहेगी। सबसे पहले जानते हैं acupressure therapy क्या है। acupressure therapy एक ऐसा उपचार है जो पिछले कई वर्षों से इस्तेमाल किया जा रहा है। acupressure therapy शरीर को ठीक और व्यवस्थित करने की क्षमता रखता है। जैसे योग को जीवन में बहुत महत्व दिया जाता है, उसी तरह acupressure therapy को भी मानव जीवन में सबसे अहम माना जाता है। क्या आप जानते हैं कि हमारे शरीर के अंदर ऊर्जा का प्रवाह करने के लिए कुछ डक्ट्स होती हैं जिन्हें नलिकाएं कहते हैं, जिनके माध्यम से ऊर्जा शरीर में प्रवाहित होती है। इसमें किसी प्रकार की कोई रुकावट आती है तो इससे अंगों में दर्द शुरू हो सकता है। acupressure therapy आपके शरीर में आने वाली इसी रुकावट को दूर करने का एक प्राकृतिक तरीका है, जिससे आपका शरीर प्राकृतिक रूप से स्वस्थ हो जाता है। acupressure therapy बहुत ही आसान है, जिसको आप खुद ही अपने घर में आसानी से कर सकते हैं। इस थेरेपी के लिए आपके शरीर में कुछ पॉइंट्स होते हैं जिनको आपको दबाना पड़ता है, जिससे आपकी किडनी से जुड़ी तकलीफ में राहत मिलती है। चलिए अब जानते हैं कि किडनी के लिए acupressure therapy में कौन से पॉइंट्स होते हैं जिन्हें प्रेस करना आपकी किडनी के काम में सहायक होता है। किडनी के लिए acupressure therapy में आपकी हथेली में कुछ पॉइंट्स होते हैं जिन्हें दबाने से आपकी किडनी पर प्रभाव पड़ता है। पहला पॉइंट है, acupressure therapy में आपको अपनी हथेली के बीच से हल्का सा लेफ्ट साइड एक पॉइंट दबाना है। ऐसा आप दो से तीन मिनट तक अपनी दोनों हथेलियों में करें। दोनों हथेलियों के लेफ्ट साइड में ही आपको acupressure करना है, इससे आपको किडनी में होने वाली समस्या से राहत मिलेगी। दूसरा पॉइंट है, आपको अपनी हथेली के पीछे की तरफ इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर के बीच के भाग में थोड़ा नीचे की तरफ जाकर उसको दबाना है।
ऐसा करना आपको आपकी किडनी की समस्या से राहत देगा। ऐसा आपको पाँच मिनट तक अपने दोनों हाथों में करना है। तीसरा पॉइंट यह भी हथेली के पीछे की तरफ होगा, जो कि स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच वाले भाग में थोड़ा सा नीचे की तरफ होता है। इस पॉइंट को आप कम से कम पाँच मिनट तक दबाएं। ऐसा आप अपने दोनों हाथों की हथेली में करें, इससे आपकी किडनी में होने वाली समस्या में कुछ कमी आएगी। चौथा पॉइंट है acupressure therapy का एक पॉइंट आपकी हथेली के सामने वाली तरफ मिडल फिंगर के ऊपर से नीचे आने वाली पहली लाइन के राइट साइड में होता है, जिसको दबाने से किडनी में होने वाली परेशानी दूर होती है। तो ये है कुछ acupressure therapy जो हथेली में की जाती है। चलिए अब बात करते हैं पैरों में की जाने वाली acupressure therapy के बारे में, जिसमें पहली acupressure therapy एंकल बोन के पास होती है। acupressure therapy में अगर इस पॉइंट की रोजाना मसाज की जाए या इसको दबाया जाए तो इससे किडनी में होने वाली समस्या कम होती है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन और यूरिन से जुड़ी कोई भी दिक्कत है तो उसको acupressure therapy से दूर करने में सहायता मिलती है। दूसरा पॉइंट इनर एंकल बोन के ठीक नीचे होता है। इसको दोनों तरफ से प्रेस करना ब्लैडर संबंधी समस्याओं से आराम दिलाता है और आपकी किडनी को भी स्वस्थ रखने में मदद करता है। तीसरा acupressure therapy point ankle bone के दो इंच ऊपर की तरफ होता है। अगर आप नियमित रूप से इस पॉइंट पर रोजाना पाँच मिनट के लिए acupressure therapy अपनाते हैं तो यह आपकी किडनी समस्या को दूर करने में सहायता करता है। अगला पॉइंट है एंकल बोन के ज्वाइंट के ऊपर। अगर इस पॉइंट को आप रोजाना पाँच मिनट के लिए दबाते हैं तो इससे आपकी किडनी के रख रखाव को बढ़ावा मिलता है और साथ ही आपके शरीर के बाकी अंग भी सुचारू रूप से चलते हैं। ये थे पैरों के acupressure therapy points. इसके अलावा आप पेट के acupressure therapy पॉइंट से भी किडनी को स्वस्थ रख सकते हैं। पेट से जुड़ा acupressure therapy पॉइंट है आपकी नाभि के तीन फिंगर नीचे। अगर आप इस पॉइंट को दबाते हैं तो यह आपकी किडनी के फंक्शंस को सुचारू रूप से चलाता है। इतना ही नहीं, यह आपके मसल्स को मजबूत बनाता है और साथ ही आपके शरीर में एनर्जी को बनाए रखता है। तो ये थे acupressure therapy points जो आपकी किडनी को स्वस्थ रखने में सहायता करते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें, अगर किडनी के मरीज इन acupressure therapy points को अपने जीवन में शामिल करते हैं तो पहले आप अपने डॉक्टर या किसी जानकार से सलाह जरूर लें। वैसे तो यह acupressure therapy पूरी तरह प्राकृतिक है, लेकिन किडनी के मरीज अगर इसके लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें तो यह उनके लिए अधिक फायदेमंद रहेगा। इसके अलावा आप अपने जीवन में आयुर्वेद को भी शामिल कर सकते हैं। इससे आप स्वस्थ रहते हैं और साथ ही यह आपकी किडनी में होने वाली सभी समस्याओं को दूर करने में सहायता करता है। आयुर्वेद का इलाज पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता। इसका इलाज जड़ी बूटियों द्वारा किया जाता है, जिसमें किसी भी प्रकार की कोई हानि नहीं है। अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा ने अब तक अड़तालीस हजार से भी ज़्यादा मरीजों को ठीक किया है और उन्हें एक नया जीवन दिया है। कर्मा आयुर्वेदा में किडनी का इलाज पूरी तरह प्राकृतिक तरीके से किया जाता है, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता।
कर्मायुर्वेदा के इलाज में ना तो डायलिसिस की ज़रूरत होती है और ना ही किडनी ट्रांसप्लांट की। तो आप किडनी की समस्या के लिए कर्मायुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और साथ ही इस महत्वपूर्ण जानकारी को शेयर करना ना भूलें। आप अपने विचार या सुझाव भी हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप किडनी से जुड़ी किसी भी समस्या का समाधान चाहते हैं तो इसके लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। मैं फिर आऊँगा एक नए विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
हमारा पता है G twenty N D M one, plot number B two three four, opposite N I M S, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi one one zero zero three four. हमारे फोन नंबर्स हैं zero nine eight seven one seven one two zero five zero, zero double one four two six four four two seven four. हमारी ईमेल आईडी है doctor at Karma Ayurveda dot com. अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website W W W dot Karma Ayurveda dot com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।